Hi friends, welcome back to my channel. आज हम आपको कढ़ाई वाला सूट कटिंग करना और सिलना दोनों ही सिखाएंगे, क्योंकि कई लोगों को कढ़ाई वाले सूट को कटिंग करने में प्रॉब्लम होती है, तो इसीलिए आज हमने ये कटिंग और सिलाई दोनों का वीडियो आपके लिए बनाया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
ये ऊपर साइड से कपड़ा जुड़ा हुआ था जिसको हमने अलग कर लिया है। अब ये जो आप फ्रंट पार्ट देख रहे हैं इसको उठाकर अभी हम साइड में रख देते हैं। पहले कटिंग बैक पार्ट पर करेंगे।
कपड़े को हम एक बार फोल्ड करेंगे ये इस तरीके से। अब ये डबल लेयर में हो गया है। कपड़ा फोल्ड करने का तरीका होता है, जो भी आपके चेस्ट का साइज हो उसका चौथाई भाग निकालिए और जितना आए उसमें दो या ढाई इंच ऐड करके कपड़े को फोल्ड कर लीजिएगा। हमारे मेज़रमेंट में चेस्ट साइज चालीस इंच है, तो हमने उसका चौथाई भाग निकाला, दस इंच आया और दो इंच हमने कपड़े को एक्स्ट्रा ले लिया है, मतलब बारह इंच कपड़े को हमने फोल्ड कर लिया है।
यहाँ से कपड़े को कट कर लेंगे और ये जो बचा कपड़ा है इसी में से हम स्लीव निकालेंगे, तो इसको उठाकर अभी साइड में रख देते हैं।
अब कपड़े पर हम मार्किंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले लंबाई का निशान लगाएंगे। हम यहाँ चालीस इंच लंबाई ले रहे हैं। हम इस पर तुरपाई करेंगे, तो इसलिए हमने इसको नीचे तीन इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। आधा इंच ऊपर सिलाई में दबेगा और ढाई इंच नीचे तुरपाई में फोल्ड हो जाएगा। अगर आपको सिलाई का रखना हो तो आप एक या डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लीजिएगा। इस निशान को सीधा कर लेंगे और अब हम ऊपर गले की मार्किंग करेंगे। गले की चौड़ाई ढाई इंच लेंगे, सात इंच शोल्डर लेंगे। अब नीचे की साइड आर्मोल का निशान लगाएंगे साढ़े सात इंच पर, चौदह इंच पर कमर का निशान लगाएंगे और इक्कीस इंच पर हिप साइज का। इन सभी निशान को सीधा कर लेंगे। आर्मोल वाली लाइन को भी सीधा करेंगे। इस लाइन से नीचे की साइड दो इंच पर हमें एक निशान लगाना है और इसको भी हम सीधा कर लेंगे।
यहाँ चेस्ट साइज की फिटिंग का निशान आएगा, यहाँ कमर का और इस लाइन पर हिप साइज की फिटिंग का।
तो सबसे पहले हम चेस्ट साइज का निशान लगा लेते हैं। ध्यान रखिएगा ऊपर वाली लाइन पर हमें चेस्ट साइज का निशान नहीं लगाना है, इस वाली लाइन पर ही हम लगाएंगे। तो चेस्ट साइज चालीस इंच है, चालीस का चौथाई भाग निकालेंगे, दस इंच आएगा, तो दस इंच पर हमने निशान लगा लिया है। आपके चेस्ट का जो भी साइज हो उसका चौथाई भाग निकाल कर निशान लगा लीजिए। कमर चौंतीस इंच है, चौंतीस का चौथाई भाग साढ़े आठ इंच आएगा, तो हमने साढ़े आठ इंच पर निशान लगा लिया है। हिप साइज भी चालीस इंच है, यहाँ भी दस इंच पर निशान लगाएंगे चौथाई भाग निकाल कर। इन सभी निशान को मिला लेंगे।
अब ये ऊपर वाली जो लाइन है उसको हम ये तिरछा नहीं ले जाएंगे। कई बार आपने देखा होगा कि यहाँ आर्मोल पर नीचे झोल आ जाती है, वो इसी कारण से आती है। तो इस निशान को हमें बिल्कुल सीधा ले जाना है ऊपर की साइड, इसको तिरछा बिल्कुल नहीं करना है। ये इस तरीके से। अब हम दो दो इंच मार्जिन लेंगे। यहाँ अगर आपको सिलाई के रखना है तो आप डेढ़ इंच मार्जिन लीजिएगा, हम यहाँ भी दो इंच मार्जिन लेंगे और इन सभी निशान को मिला लेंगे। यहाँ से आर्मोल की गोलाई देंगे, तो जितने भी हमने आर्मोल लिए हों उनका हम आधा करेंगे इस तरीके से। यहाँ इस कॉर्नर से डेढ़ इंच पर एक निशान लगाएंगे, यहीं से हमें गुलाई दे देनी है। इस निशान से नीचे की साइड हम गुलाई देंगे। यहाँ से आधा इंच हम शोल्डर डाउन करेंगे और इसको ये गले तक तिरछा मिला देंगे। ये देख लीजिएगा। अब नीचे हमें दामन का निशान लगाना है, तो दामन भी हम बीस इंच रखेंगे, इसका आधा करेंगे, दस इंच आएगा तो दस पर हम ये निशान लगाएंगे।
और ये हिप
वाली लाइन से नीचे दामन वाली लाइन को हम मिला देंगे।
ये इस वाली लाइन को हमें नीचे तक नहीं मिलाना है, ये तुरपाई में फोल्ड हो जाएगा।
अब मार्किंग हो गई है, अपने निशान पर हम कटिंग कर लेंगे। गले को हम बाद में कट करेंगे। ये कटिंग होने के बाद अब हम इसी पार्ट को उठाकर फ्रंट पार्ट पर रखेंगे और फ्रंट पार्ट की भी कटिंग कर लेंगे। ये देखिएगा, हमें यहाँ पहले लंबाई का निशान लगा लेना है। कई बार ऊपर भी गले पर भी कढ़ाई होती है, नीचे दामन पर भी कढ़ाई होती है, तो हम ना तो इसको ऊपर से कट कर सकते हैं और ना ही नीचे से। तो ऐसे में हम नीचे दामन को कट करके निकाल कर ऊपर दामन जितनी भी लंबाई रखनी हो वहाँ पर हम उसको स्टिच कर देते हैं। यहाँ हमारे सूट की लंबाई हमें चालीस इंच चाहिए थी, तो ये हमारी इकतालीस इंच है, तो आधा इंच ऊपर से सिलाई में दबेगा और आधा इंच नीचे से फोल्ड करने में चला जाएगा। अब यहाँ पर सेंटर से हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे, वो इसलिए कि जो हमारे गले की कढ़ाई है वो बिल्कुल सेंटर में ही आनी चाहिए, इधर उधर ना हो, इसलिए ये लाइन ड्रॉ करना बहुत ज़रूरी होता है। और इसी लाइन से हम कपड़े को फोल्ड कर लेंगे। अब इसको उठाकर हम अपनी साइड रखेंगे। ये लाइन हमारी बिल्कुल
सेंटर में आनी चाहिए, देखिएगा इस तरीके से।
कई बार कढ़ाई वाला सूट जब हम बनाते हैं तो ये गले की चौड़ाई बहुत ज़्यादा होती है, जिसको हमें कम करना होता है। तो ये चौड़ाई हम कैसे कम करते हैं, ये वीडियो आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। इस सूट में गले की चौड़ाई ठीक है, हमें कम नहीं करनी है। ये देखिएगा, हम ढाई इंच रखेंगे चौड़ाई को। अब इसके ऊपर बैक पार्ट को हम अच्छे से बिछा लेंगे।
और यहाँ से कढ़ाई से ऊपर आधा इंच पर एक निशान लगा लेंगे। सिलाई में दबेगा उसके लिए कि जो हमारी कढ़ाई है वो सिलाई में नहीं दबनी चाहिए। अब इसको अच्छे से बराबर करके हमें बिछाना है। ये देखिएगा, हमने बिल्कुल मिलाकर बिछा लिया है। अब ऐसे ही हम इसकी कटिंग कर देंगे। कटिंग होने के बाद अब हम गले के निशान पर एक नॉच लगाएंगे। एक कट चेस्ट के निशान पर लगाएंगे। कमर और हिप के निशान पर भी हम एक एक कट लगा लेंगे। अब बैक पार्ट को उठाकर साइड में रख देते हैं। फ्रंट गला कट करेंगे और फ्रंट आर्मोल में आधा इंच की गहराई देंगे। ये आर्मोल पर आधा इंच का निशान लगाएंगे। ये इस तरीके से गहराई देते हुए इसकी कटिंग कर देंगे। गले की लंबाई का निशान लगाएंगे हम छः इंच पर। ये यहाँ से गुलाई देते हुए इसको भी कट कर लेंगे। ये आर्मोल और गले दोनों की कटिंग हमने कर ली है। बैक नेक भी कट कर लेंगे। बैक नेक की जो लंबाई है वो हम साढ़े छः इंच लेंगे। ढाई इंच यहाँ चौड़ाई का निशान लगाएंगे और एक बॉक्स जैसा बनाकर गले की शेप दे देंगे। अब इसको कट कर लेते हैं। अब हमें स्लीव कट करनी है। कपड़े को हमने फोर फोल्ड करके बिछा लिया है, देखिएगा। अब सबसे पहले डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे नीचे मोरी फोल्ड करने के लिए। इससे आगे लंबाई का निशान लगाएंगे हम तेरह इंच पर। आधा इंच ऊपर हमने रहने दिया है जो सिलाई में दबेगा उसके लिए। इस निशान को सीधा कर लेंगे। इस निशान से आगे की साइड हमें तीन इंच पर एक निशान लगाना है और इस निशान को भी हम सीधा करेंगे। इसी पर हम अपने आर्म होल ड्रॉ करेंगे। मोरी का निशान लगाएंगे साढ़े पाँच इंच पर। यहाँ ऊपर की साइड ढाई इंच पर एक निशान लगाएंगे और इस लाइन पर आर्म होल ड्रॉ करेंगे। तो आपने सूट या Kurti के जितने भी आर्म होल लिए हों उससे आधा इंच ज़्यादा स्लीव के आर्म होल लिए जाते हैं। तो हमने सूट के आर्म होल साढ़े सात इंच लिए थे, तो यहाँ आठ इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ से आर्म होल की शेप दे देंगे। इन दोनों निशान को भी मिला लेंगे। डेढ़ डेढ़ इंच मार्जिन लेंगे। अब हम फ्रंट आर्म होल भी ड्रॉ कर लेते हैं इसी में, लेकिन जो कटिंग हम करेंगे वो पहले बैक आर्म होल पर करेंगे, फ्रंट को बाद में कट करेंगे। स्लीव की मार्किंग हो गई है, मार्जिन वाले मार्क पर हम कटिंग कर लेंगे। ऊपर साइड एक नॉच लगाएंगे।
यहाँ पर एक छोटा सा नॉच लगाएंगे, स्लीव को खोलेंगे और ये आर्मोल की गहराई देंगे। स्लीव को उठाकर साइड में रख देते हैं। अब हम गले की पट्टी निकालेंगे तो कपड़े को इस तरीके से डबल कर लेंगे और सूट को भी डबल करेंगे और गले की साइड से इसको अच्छे से बिछाते हुए, जैसे हमने गले की शेप दी है उसी शेप में बिछाते हुए हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे इसी कपड़े पर। ये देखिएगा, और दो दो इंच पर बाहर की साइड एक निशान लगाएंगे, ये इस तरीके से। अपने दोनों निशान पर हम कटिंग कर लेंगे। ये पट्टी हमारी बनकर तैयार हो जाएगी। हम यहाँ बुकरम नहीं डालेंगे, अगर आपको बुकरम डालना हो तो उसकी भी कटिंग इसी तरीके से की जाती है। अब शोल्डर ज्वाइन करेंगे तो दोनों पार्ट की सीधी साइड अंदर की तरफ करते हुए हम आधा आधा इंच कपड़ा दबाते हुए शोल्डर की सिलाई लगाएंगे। शोल्डर की सिलाई लगाने के बाद गले की पट्टी ज्वाइन करेंगे। ये पट्टी को हम नेक पर बिछा देंगे अच्छे से और ऊपर से यहाँ शोल्डर की तरफ से आधा इंच इसको फोल्ड करते हुए दो दो पॉइंट कपड़ा दबाते हुए हम गले की पट्टी ज्वाइन करेंगे। और पीछे नेक के लिए हमने तिरछी पट्टी कट कर ली है, यानी पाइपिंग, उसको डबल करेंगे और इसी पट्टी पर रखते हुए यहाँ से भी कपड़े को फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर ये तिरछी पट्टी को रखते हुए हम बैक नेक में भी अटैच कर देंगे पट्टी को। अब ये सिलाई लगाने के बाद
आगे गले पर जहाँ गुलाई है वहाँ हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे। ध्यान रहे हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए।
पट्टी को इस तरीके से डबल फोल्ड करके अंदर की साइड पलट कर हैंड स्टिच कर लेंगे। गला बनकर तैयार है। अब हम स्लीव अटैच करेंगे। तो मोरी हमने फोल्ड कर ली है। स्लीव की सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे और जो हमने ढाल दिया था ध्यान रहे वो हमारा आगे साइड ही आना चाहिए स्लीव का।
ये जो कट लगाया था उसको यहाँ शोल्डर की सिलाई पर रखेंगे
और आधा आधा इंच कपड़ा दबाते हुए हम स्लीव अटैच करेंगे। दोनों साइड इसी तरीके से हमें स्लीव अटैच कर देनी है। स्लीव अटैच हो गई है। अब हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे।
कुर्ते को उल्टी साइड पलट लेंगे और ये जो हमारे फिटिंग के निशान हैं इन्हीं पर हम सिलाई लगाएंगे। ये इस तरीके से
दोनों साइड। और यहाँ दामन से कपड़े को फोल्ड कर कर अगर आपको सिलाई लगानी है तो सिलाई लगा लीजिए। हम इस पर तुरपाई करेंगे। इसी तरीके से पूरे दामन को हम फोल्ड कर लेंगे। कुर्ता हमारा रेडी हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.